Hello students, welcome to our YouTube channel Sanra Advance Education. ये है सेकंड क्लास की हिंदी सेकंड की Book- स्पर्श और इसमें हम लेसन नंबर टू की स्टडी करेंगे। Lesson नंबर टू और चैप्टर नेम है वर्ण और मात्राएँ। आज हम वर्ण और मात्राओं के बारे में सीखेंगे। वर्ण किसे कहते हैं और मात्राएँ किसे कहते हैं और मात्राएँ कैसे लगाई जाती हैं। देखिए, ध्वनि ही वर्ण है। ध्वनि मीन्स आवाज़, जो हम मुंह से आवाज़ निकालते हैं उसी को वर्ण कहते हैं। आ, मैं, ए, आम, ले, ए, ले, ले, ओ, लो, आम, ले, लो। आपने देखा कि आम वाले के मुख से अनेक ध्वनियाँ निकली, जिनके मेल से बने और शब्दों से वाक्य बना। वर्ण ध्वनि की सबसे छोटी इकाई होती है, इसके और अधिक टुकड़े नहीं किए जा सकते, अतः ध्वनि ही वर्ण है। वह छोटी से छोटी ध्वनि जिसके और टुकड़े नहीं हो सकते उसे वर्ण कहते हैं। वर्ण को अक्षर भी कहते हैं। देखिए, वर्ण और वर्ण के टू पार्ट्स होते हैं, स्वर और व्यंजन। सबसे पहले हम स्वर के बारे में पढ़ेंगे। स्वर हिंदी में ग्यारह स्वर होते हैं। कौन कौन से? ए, आ, छोटी, बड़ी, छोटा उ, बड़ा उ, रे, ए, आई, ओ, औ। नेक्स्ट है व्यंजन। हिंदी में तैंतीस, थर्टी थ्री व्यंजन होते हैं। क, ख, ग, घ, अण, च, छ, ज, झ, अण, ट, ठ, ड, ढ, अण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, ह। इसके अतिरिक्त दो और विकसित व्यंजनों ड व ढ को भी शामिल किया गया है। हिंदी भाषा में कुछ और भी महत्वपूर्ण वर्ण हैं जिन्हें अनुस्वार, विसर्ग तथा विकसित व्यंजन कहा जाता है, जैसे क्ष, त्र, ग, श्र, ड, ढ, अंग। ये सब संयुक्त व्यंजन होते हैं। इनमें से क्ष, त्र, ग और श्र को संयुक्त व्यंजन कहा जाता है। नेक्स्ट है विसर्ग। इसकी ध्वनि अह की तरह बोली जाती है, मीन्स लास्ट में वर्ड के अह की आवाज निकलती है, जैसे प्रातः, नमः, अतः, क्रमश आदि। नेक्स्ट है अनुस्वार। यह अन यह अनुस्वार कहलाता है। इसके इसे वर्ण के ऊपर लगाते हैं, जैसे पंख, रंग, अंगूर, पलंग, शंख, पतंग, बंदर आदि।
अनुनासिक, इसे चंद्रबिंदु भी कहा जाता है, यानी जो चंद्रबिंदु का निशान होता है उसे अनुनासिक या चंद्रबिंदु कहा जाता है। अनुनासिक के दो उदाहरण देखिए, बांसुरी, सांप, चांद, आंख, पांच, दांत आदि। आगत ध्वनियाँ, वे ध्वनियाँ जो किसी अन्य भाषा से हिंदी में आई हैं, यानी जो दूसरी भाषा की हैं लेकिन हिंदी में प्रयोग की जाती हैं, उन्हें आगत ध्वनियाँ कहते हैं। जैसे फ्रॉक, कागज, डॉक्टर, अंग्रेजी, हॉल, जबान। नेक्स्ट, अब हम पढ़ेंगे मात्राएं। मात्राएं किसे कहते हैं और कैसे लगाई जाती हैं। स्वरों की मात्राएं। बच्चों, जब कोई स्वर किसी व्यंजन के साथ लगता है तो वह एक चिन्ह का रूप ले, लेता है। ये चिन्ह ही स्वर की मात्रा कहलाते हैं। हर एक स्वर की मात्रा अलग है। आओ देखें कैसे। यहाँ पर कुछ स्वर दिए गए हैं, उनकी मात्रा दी गई है और व्यंजन के साथ मात्रा बताई गई है। कॉलम को ध्यान से देखेंगे। सबसे पहले स्वर ए। ए कोई मात्रा नहीं, स्वर की कोई भी मात्रा नहीं होती है। कै ए कै, आ, कै ए का, ई कै ई की, बड़ी कै ई बड़ी की, उ कै उ कु, उ कै उ कु, रे क्रे, ए कै के, आई कै, ओ को, औ कै ओ काऊ। ध्यान देने योग्य बात है कि ए स्वर की कोई मात्रा नहीं होती, वह हिंदी के प्रत्येक व्यंजन में मिला होता है। बिना ए के व्यंजन इस प्रकार लिखे जाते कै, ट, ठ, ड, ढ इत्यादि। मीन्स सभी वर्ड्स के नीचे हलंत का प्रयोग किया जाता। आप इस चैप्टर को ध्यान से पढ़ेंगे, इसमें मात्राओं का प्रयोग सीखेंगे। Thanks.